Hello students, welcome to MK maths world. Students, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू. जो हमारे साथ नए हैं वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि नई स्टडी बेस्ड वीडियो आप तक पहुंच पाएँ।
स्टूडेंट, जैसे कि आप जानते हो कि सेवन्थ क्लास की मैथ्स की बुक जो है वो चेंज हुई है, तो आज हम syllabus के अकॉर्डिंग न्यू बुक जो है वह फर्स्ट चैप्टर से स्टार्ट कर रहे हैं। तो इस बुक में भी स्टूडेंट फर्स्ट चैप्टर जो है वो है इंटीजर्स। आज हम इसकी introduction जो है वो करेंगे। तो सबसे पहले स्टूडेंट इंटीजर्स जो हैं वो होते क्या हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इंटीजर्स क्या होते हैं, नंबर्स होते हैं, ठीक है। नंबर्स डिफरेंट टाइप के होते हैं, जैसे आपने पहले भी पढ़ा हुआ है natural number, whole numbers. Natural number जो हैं वो क्या होते हैं, वन से start, one two three so on, ठीक है। एन से डिनोट करते हैं उनको। जो होल नंबर्स होते हैं वो ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं, one two three four so on, W से डिनोट करते हैं उन्हें। नाउ स्टूडेंट इंटीजर्स, इंटीजर्स क्या हैं, जेड से डिनोट करते हैं उनको, ठीक है। तो वो क्या होते हैं, पॉजिटिव नंबर्स और नेगेटिव नंबर्स, ये दोनों जब मिलें तो वो क्या बन जाएंगे, इंटीजर्स, ठीक है। जो नेचुरल नंबर होते हैं वो वन से स्टार्ट होते हैं और सभी पॉजिटिव नंबर्स हैं। होल नंबर ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं, वो भी सभी पॉजिटिव नंबर्स हैं। लेकिन जो इंटीजर्स हैं उनमें नेगेटिव नंबर्स भी आते हैं और पॉजिटिव नंबर भी आते हैं। क्लियर? नाउ सबसे पहले स्टूडेंट हमें नंबर लाइन पे पता होनी चाहिए कि नंबर्स जो हैं वो कैसे आते हैं। तो देखो नंबर लाइन जो है वो कैसे बनाओगे, ठीक है। ये एक लाइन है, ठीक है, बीच में यहाँ पे ज़ीरो, ये वन टू थ्री फोर, ये हो गए पॉजिटिव नंबर्स और इस तरफ नेगेटिव। अब ये ध्यान रखना है कि ज़ीरो के साथ ही माइनस वन शुरू करना है, ये नहीं इस तरफ से लिखना शुरू कर दो वन टू थ्री फोर, ठीक है, ये गलती नहीं करनी। नंबर लाइन बनाते समय ज़ीरो लिख के इस तरफ वन टू, ये पॉजिटिव और इधर नेगेटिव, ठीक है, राइट में पॉजिटिव और लेफ्ट में नेगेटिव। तो यहाँ पे minus one, minus two, minus three, minus four. Clear student? ये हो गई हमारे इंटीजर्स, ठीक है। अब एक बात और याद रखो कि जितना भी माइनस का नंबर है, नेगेटिव नंबर्स है, ठीक है, वो जितना बड़ा होगा उतना ही ज़ीरो से दूर हो गया ना, पॉजिटिव इंटीजर से दूर हो जाएगा, ठीक है, तो उतना ही वो इनसे क्या हो जाएगा, छोटा। जैसे माइनस फोर है तो वो माइनस थ्री से छोटा है, माइनस टू से, माइनस वन से, इवन ज़ीरो से भी, ठीक है। ये सभी नंबर्स से ये क्या होगा, सबसे छोटा। जितना बड़ा नंबर, जैसे कोई भी बड़ा नंबर लिख लो आप, फोर थ्री फाइव, कोई भी ऐसे नंबर। ये देखो कहने को इतना बड़ा नंबर है, लेकिन अगर इसके साथ हम माइनस का साइन लगा दें तो ये क्या हो जाएगा, ज़ीरो से लेस, छोटा हो जाएगा। ठीक है, अब याद रखना है आपने हमेशा जो पॉजिटिव नंबर्स हैं वो हमेशा बड़े होंगे किससे, नेगेटिव नंबर्स से। ठीक है, क्लियर। तभी तो कहते हैं कि अच्छे बच्चों के साथ आप रहो, नेगेटिविटी जो है वो नहीं अच्छी होती। कहते हैं ना आपके पेरेंट्स भी कि अच्छे अच्छे बच्चों की बातें सुना करो, अच्छे बच्चों के साथ बैठो। ठीक है, पॉजिटिव मीन्स अच्छा, ठीक है, नेगेटिव मीन्स बुराई। तो बुराई को हमने नहीं लेके चलना, अच्छी अच्छी बातें जो हैं वो सीखनी है और अपने फ्यूचर को भी अच्छा बनाना है। ठीक है, नाउ स्टूडेंट एक और बात याद रखो कि जब भी कोई नेगेटिव नंबर है, ठीक है, तो अगर वो मॉडुलस में आ जाए, मॉडुलस मीन ऐसे टू लाइंस है, जैसे जेल होती है ना, तो जेल में किसी आ, को गलती करने पे बंद कर देते हैं तो उसको पछतावा होता है, तो वो जब बाहर आता है तो क्या होके आता है, अच्छा बन के आएगा, पॉजिटिव लेके आएगा, पॉजिटिविटी अपने साथ। ठीक है, तो ऐसे ही ये क्या है मॉडुलस, इसमें अगर कोई नेगेटिव नंबर भी हो तो वो भी जब बाहर आएगा तो वो क्या हो जाएगा, positive. Clear. Now student integers की एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन, डिवाइड हम देखेंगे कि उसमें इंटीजर्स को कैसे करते हैं। तो सबसे पहले एडिशन ऑफ इंटीजर्स। ये जो introduction वाले हम वीडियो बना रहे हैं वो इसलिए क्योंकि आगे जो चैप्टर है वो आपको इजी लगे। ठीक है, अगर ये वाली जो वीडियो है आपने अच्छे से देखी, अच्छे से समझी, तो आपको चैप्टर जो है वो बहुत इजी लगेगा। तो स्टूडेंट सबसे पहले एडिशन ऑफ इंटीजर्स, इंटीजर्स की एडिशन जो है वो ऐड उनको कैसे करते हैं। तो addition of two integers having same sign, ठीक है, टू टाइप्स एडिशन की इंटीजर्स की एडिशन होती है। एक तो अगर सेम साइन हो, ठीक है, सेम साइन मीन्स दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव, ठीक है, और क्या हो सकते हैं, negative negative, same sign. Clear. और तरह कैसे होगा, addition of two integers having different sign. अगर डिफरेंट साइन मीन्स एक प्लस का साइन है, एक माइनस का साइन है, ठीक है, तो ये डिफरेंट साइन हो गए, इनकी एडिशन कैसे करेंगे। अगर सेम सेम साइन है तो इनकी एडिशन कैसे करेंगे वो सीखेंगे।
तो स्टूडेंट आपने याद रखना है कि जब भी आपने ऐड और सब्ट्रैक्ट करना है इंटीजर्स को, तो अगर if we have same sign, अगर सेम साइन है तो देन हमेशा क्या होगा, ऐड करेंगे उनको, ठीक है, प्लस ही करेंगे। अगर प्लस प्लस है तब भी प्लस करना है, अगर माइनस माइनस का साइन है दोनों के साथ तब भी हमने ऐड ही करना है। बट साइन जो है वो बिगर नंबर जो है, ठीक है, जो दोनों में से बड़ा होगा उसका साइन आंसर में आएगा, ये बात आपने याद रखनी है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल थ्री प्लस टू, दोनों के साथ ये थ्री के साथ कोई साइन नहीं है, कोई साइन नहीं मीन्स प्लस का साइन है, ठीक है। तो ये सेम साइन हो गए, सेम साइन है तो हमने क्या करना है, ऐड करना है। थ्री प्लस टू कितने हो गए, फाइव, प्लस का फाइव, कोई साइन नहीं मीन्स प्लस का है, ठीक है। अगर दोनों के साथ माइनस का साइन है तब भी सेम साइन है ना, तो करना तब भी क्या है, ऐड ही करना है। थ्री और टू क्या हो गए, फाइव, लेकिन साइन जो है दोनों में से बड़ा कौन है, थ्री, तो उसके साथ माइनस का साइन है तो वो आंसर में आएगा। क्लियर? तो ये तो हो गया सेम साइन है ना, सेम साइन है तो ऐड ही करना है। लेकिन अगर डिफरेंट साइन हो, एक प्लस का साइन एक माइनस का साइन, तो माइनस करना है यानी कि सब्ट्रैक्ट करेंगे और साइन जो है वो बिगर नंबर का आएगा। For example four plus five तो नाइन हो गया, सेम साइन है। अब डिफरेंट साइन यानी कि फोर के साथ प्लस का साइन और फाइव के साथ माइनस का साइन, तो डिफरेंट साइन हो गए, इट मीन सब्ट्रैक्ट करेंगे। सब्ट्रैक्ट करके फाइव में से फोर सब्ट्रैक्ट किए, कितना आ गया, वन। बट साइन कौन सा आएगा, जो दोनों में से बड़ा है, बड़ा कौन है, फाइव है ना, उसके साथ माइनस का साइन है तो माइनस वन आंसर आएगा। क्लियर? व्हेन वी मल्टीप्लाई और डिवाइड, अगर इंटीजर्स को हमने मल्टीप्लाई और डिवाइड करना है देन क्या होगा। तो स्टूडेंट इस चैप्टर में आपको इंटीजर्स की एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन डिवाइड भी है, तो ये आपको अच्छे से समझना चाहिए। अच्छे से अगर समझ आएगी इस वीडियो में तभी आप चैप्टर जो है वो इजीली कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे जब मल्टीप्लाई डिवाइड करते हैं तो तब कैसे करना है, देखो if there are same sign, अगर तो सेम साइन है तो हमेशा प्लस का साइन, ठीक है, आएगा। अगर जैसे प्लस प्लस है तो प्लस का साइन, अगर माइनस माइनस है तब भी प्लस का साइन ही आएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि मल्टीप्लाई डिवाइड करने पे टू माइनस माइनस हो तो वो आपस में मल्टीप्लाई होके कट जाते हैं, ठीक है, ये याद रखना है आपने। If there are different sign, अगर डिफरेंट साइन है तो, तो क्या करोगे, डिफरेंट साइन है तो हमेशा माइनस का साइन आएगा, ये याद रखना है। तब बड़ा छोटा नहीं देखना, बिगर नंबर नहीं देखना मल्टीप्लाई डिवाइड में। जब ऐड सब्ट्रैक्ट करना है तब हमने बिगर नंबर देखना है कि जो बड़ा है उसका साइन आंसर में आएगा। बट जब मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे तो अगर एक भी साइन माइनस का है, उसमें दोनों में से एक साइन माइनस का है, डिफरेंट साइन है, तो आंसर में माइनस का साइन आएगा। क्लियर? जैसे एग्जांपल प्लस का टू मल्टीप्लाई हो रहा है प्लस के थ्री से, ठीक है? थ्री टू ज़ा सिक्स, अब दोनों के साथ सेम साइन है तो प्लस ही आएगा, ठीक है? अगर माइनस माइनस भी होता तब भी क्या आना था? प्लस का साइन ही आना था, ठीक है? ये मल्टीप्लाई में माइनस माइनस आपस में कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है? अगर डिफरेंट साइन है, जैसे एक प्लस का एक माइनस का, तो आंसर में माइनस का साइन आएगा। क्लियर? स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में हम 1.1 एक्सरसाइज जो है फर्स्ट चैप्टर की वो लेके आएंगे। तो स्टूडेंट हमारे हर एक वीडियो के लास्ट में नेक्स्ट वीडियो जो है वो दी होती है, आप लास्ट पे जाके उनको देख सकते हो। स्टूडेंट we hope that कि आपने इंटीजर चैप्टर की introduction जो है वो अच्छे से समझी है। नेक्स्ट आप चैप्टर जो है वो इजीली कर पाओगे।
तो स्टूडेंट देखा कितने इजी वे से हमने ये टॉपिक सीखा है। ऐसी और स्टडी बेस्ड वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें। Thank you.